नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मीनाक्षी सिंह, आप सभी का मेरे channel doctor Meenakshi homeopathic consultant पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताने जा रही हूँ, जिससे भारत में बहुत बड़ी आबादी सफ़र कर रही है, जिसका नाम है diabetes. तो diabetes के बारे में मैंने अपना एक डिटेल वीडियो पहले से बना रखा है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी टाइप टू diabetes के बारे में कि टाइप टाइप टू diabetes क्यों होता है, क्या-क्या लक्षण मिलते हैं, ये टाइप वन से किस तरह से डिफ्रेंशिएट होता है और कौन-कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें कारगर हैं। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूँ तो उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं। Diabetes जो है, जिसको आप लोग शुगर के नाम से भी जानते हैं, मधुमेह कहा जाता है, तो इससे क्या होता है, आपके जो ब्लड है उसमें शर्करा की मात्रा अधिक हो जाती है। ये टू टाइप के होते हैं, type one and type two. तो आज हम बात करेंगे टाइप टू diabetes की। टाइप टू diabetes की समस्या तब स्टार्ट होती है जब आपका जो पैनक्रियाज है वो इंसुलिन का उत्पादन कम मात्रा में करता है। इंसुलिन के बारे में जानते हैं कि इंसुलिन क्या है। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो कि आपके ब्लड में जो ग्लूकोज का लेवल है उसको कंट्रोल करता है। लेकिन जब इंसुलिन का उत्पादन सही मात्रा में नहीं हो पाता है तो जो ग्लूकोज यानी जो शुगर है वो धीरे-धीरे ब्लड सेल्स यानी रक्त कोशिकाओं में जमा होने लग जाता है। इसी वजह से टाइप टू diabetes कॉज होता है। तो जो टाइप वन है और टाइप टू, इसमें डिफरेंस क्या है? तो टाइप वन में जो है इंसुलिन जो बॉडी में है वो उसका प्रोडक्शन ही यानी उत्पादन ही नहीं हो पाता है, जबकि टाइप टू में उत्पादन तो होता है लेकिन हमारी बॉडी जितनी प्रतिक्रिया देनी चाहिए उसके प्रति, इंसुलिन के प्रति, उतना नहीं दे पाती है। तो ये इसका एक बहुत ही आम डिफ्रेंसिएशन है। इसके लक्षण किस तरह से डिफ्रेंशिएट होते हैं, इसके जो टाइप वन और टाइप टू है इसमें जो सिम्टम है लगभग सेम ही है। बस अंतर क्या है कि जो टाइप टू है उसमें जो लक्षण है वो जल्दी अपीयर नहीं होते, मरीज़ में जल्दी लक्षण दिखाई नहीं पड़ते। जब कोई जटिल बीमारी होती है तो उसके बाद से धीरे-धीरे Symptoms अपीयर होते हैं लंबे समय बाद। जबकि टाइप वन में जो Symptoms हैं वो उसको बचपन से ही, जैसे बोलते हैं कि बचपन में ही होने वाला शुगर है, diabetes है टाइप वन को, तो इसमें जो है लक्षण बहुत जल्दी अपीयर हो जाते हैं, विद इन अ वीक भी इसके सिम्टम दिखाई पड़ने लग जाते हैं।
तो जैसे बताया मैंने आपको कि बचपन में होने वाला diabetes बोला जाता है, लेकिन आज के टाइम में टाइप वन diabetes के होने की भी कोई एज ग्रुप नहीं है, यह भी कभी भी हो सकता है, खास करके बच्चों में और युवा पीढ़ी में। तो ये तो इसकी बात हुई कि किस तरह से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे आपको, उसकी बात करते हैं। क्या Symptoms जो मेन होते हैं इसमें, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इसमें भूख बहुत ज़्यादा लगती है, जो मरीज होगा उसको बार-बार कुछ खाने की इच्छा होगी, बार-बार भूख लगेगी, पानी की प्यास भी अधिक मात्रा में उसको क्रेविंग होगी और साथ ही साथ यूरिन के लिए भी उसको बार-बार जाना पड़ेगा। और इसके अलावा शरीर में कमजोरी रहती है, थकान जल्दी महसूस होता है, चक्कर आने लग जाता है। जो मरीज है उसका वजन आप देखेंगे तो धीरे-धीरे कम होने लग जाएगा, आँखों से धुंधला दिखाई देने लग जाता है, आई साइट जो है वो धीरे-धीरे वीक होने लग जाती हैं। अगर मरीज को कोई घाव है या फिर चोट लग गया है तो उसको हीलिंग प्रोसेस जो है बहुत ही स्लो हो जाती है, बहुत लंबा समय लग जाता है घाव को या चोट को भरने में। हाथों पैरों में सुन्नपन की शिकायत मिल सकती है, झंझनाहट रहेगा, जैसे बोलते झुंझुनी चढ़ गई है, इस तरह की दिक्कत देखने को मिल सकती है। तो ये रहे कुछ इसके जो शुगर हैं उसके कुछ मेन मेन लक्षण जो कि अधिकतर पेशेंट में दिखाई ही पड़ते हैं। तो इस नेक्स्ट हम जानेंगे कि क्यों हम इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, जो टाइप टू diabetes है किस तरह से आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। सबसे मेन चीज़ है, अगर आप अपनी लाइफ स्टाइल में चेंज करोगे, जैसे आपकी जो हैबिट्स हैं, उल्टा सीधा खाने की है, ऑयली फूड खाते हैं, ज़्यादा मात्रा में जो शुगर यूज़ करते हैं, ज़्यादा तेल मिर्च मसाला खाते हैं, देर तक सोने की आदत है, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, ठीक है, तो ये सब चीज़ें अगर आप इनको कंट्रोल करोगे, सही से इन चीज़ों को फॉलो करोगे, तो आपका जो टाइप टू diabetes है आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। मीन्स अपनी लाइफस्टाइल चेंज कीजिए, हेल्दी लाइफस्टाइल जिए और साथ ही साथ में डाइट पे कंट्रोल कीजिए, एक्सरसाइज करने की कोशिश कीजिए, दिन में कम से कम आधा घंटा अपने लिए मैनेज कीजिए और एक्सरसाइज ज़रूर करें। और साथ ही साथ में जो मेडिसिन्स हैं, मेडिसिन इन सब चीज़ों के साथ में मेडिसिन ज़रूर यूज़ करें। तो आप देखेंगे आपका जो शुगर का लेवल है वो धीरे-धीरे नॉर्मल हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से टेस्ट हैं जो कि हम टाइप टू diabetes के लिए करा सकते हैं। तो जैसे कि रूटीन चेकअप आप जानते ही हैं कि ब्लड शुगर का फास्टिंग और पोस्ट प्रैंडियल ये नॉर्मली रूटीन चेकअप कराया जाता है, लेकिन जो इसका एक एक्यूरेट है टाइप टू diabetes का लेवल चेक करने के लिए वो है H B A one C. ये भी आपको अपने रूटीन में ज़रूर कराना चाहिए।
नेक्स्ट जानते हैं कि किस तरह से आप होम्योपैथिक मेडिसिन से अपना जो आपका जो टाइप टू diabetes है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। होम्योपैथिक में बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन हैं जिनसे कि आपका जो शुगर का लेवल है वो धीरे धीरे नॉर्मल हो जाता है। ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि जो मेडिसिन हैं होम्योपैथिक में आपको, आपका शुगर कितना भी बढ़ा हुआ है, अगर आप हेल्दी लाइफस्टाइल अपना मतलब जो लाइफस्टाइल है उसको चेंज करेंगे, डाइट पे कंट्रोल रखेंगे और साथ ही साथ मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं तो आपका शुगर लेवल धीरे धीरे आप देखेंगे नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके लिए जो बेस्ट मेडिसिन है सबसे पहली वो है Syzygium jambolanum mother tincture. Syzygium jambolanum mother tincture इसके यूज़ करने से आप देखेंगे जो आपके शरीर में थकान रहता है, कमजोरी है, वज़न कम हो रहा है, जो भी परेशानी है, हाथ पैर में सुन्नपन लग रहा है, ये सब परेशानियाँ धीरे धीरे ठीक होने लग जाएंगी, आपको निजात मिलने लग जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है होम्योपैथिक में, बहुत ही कारगर है। अगर आपके कोई लक्षण आपको नहीं समझ में आ रहे हैं, फिर भी अगर आप आपका शुगर लेवल बढ़ा है और आप इस मेडिसिन को यूज़ करते हैं तो आपकी परेशानी धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी, शुगर शुगर का लेवल जो है वो नॉर्मल पर आ जाएगा। तो इसको यूज़ कैसे करना है आपको? सिजिजम जम्बोलिनम मदर टिंचर की आपको 10 से 15 बूंद यूज़ करनी है। वन फोर्थ कप पानी लेना है। याद रखिए कि जो आप मेडिसिन यूज़ करेंगे उसको कांच के ग्लास में या फिर चीनी मिट्टी के कप में ही यूज़ करें। तो आपको कप में वन फोर्थ कप पानी लेकर के मेडिसिन की 10 से 15 बूंद डाल करके सुबह, दोपहर, शाम दिन में तीन बार यूज़ करना है। कोशिश कीजिए कि मेडिसिन को खाना खाने से कम से कम आधा घंटा पहले ही ले लें। और नेक्स्ट जो आपको बता रही हूँ, एक बहुत ही इफ़ेक्टिव ड्रॉप है डिबोनिल। ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसको भी आप इस मेडिसिन के साथ में यूज़ कर सकते हैं। डिबोनिल की आपको 10 से 15 बूंद यूज़ करनी है आधे कप पानी में डाल करके, और इसको भी दिन में तीन बार सुबह, दोपहर, शाम यूज़ करें। खाना खाने से आधे से एक घंटे पहले ले लें और दोनों मेडिसिन्स के बीच में कम से कम 15 मिनट का गैप ज़रूर रखें। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन्स हैं जो कि आपके जो टाइप टू diabetes है उसको भी कंट्रोल कर सकती हैं। तो यदि आपको ये वीडियो Informative लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर करें और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। यदि आप किसी डिजीज़ के रिगार्डिंग मुझसे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जा कर के आप उससे अपॉइंटमेंट भी ले सकते हैं। और साथ ही साथ में अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मुझे मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.